Friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, नई शिक्षा नीति 2020 लागू हो गई है और ख़ास बात दोस्तों, ख़ास बात इस शिक्षा नीति में ये है कि ऐसे सेक्टर के ऊपर फोकस किया जा रहा है जो कि अभी तक अभी तक दोस्तों वो सेक्टर तो था लेकिन उसमें जान नहीं थी। उस सेक्टर को रीस्ट्रक्चर करके, ऑर्गेनाइज करके और उसे सशक्त बनाने के पूरे के पूरे प्रयास सरकार दोस्तों कर रही। ऐसा माना जाता है कि छः वर्ष की आयु तक सारे के सारे बच्चों का पचासी फ़ीसदी, जी हाँ दोस्तों, पचासी फ़ीसदी ब्रेन का डेवलपमेंट हो जाता है और बच्चा पूरी तरीके से एजुकेशन को ग्रेस्प करने के लिए रेडी हो जाता है। तो दोस्तों, अगर हम प्री प्राइमरी एजुकेशन की बात करें तो ये फाउंडेशनल नई शिक्षा नीति में ये फाउंडेशनल लर्निंग या फाउंडेशनल एजुकेशन सेक्टर के अंतर्गत आता है, जिसमें बच्चों को अगर वो तीन वर्ष के हैं या पाँच वर्ष के हैं, यहाँ से दोस्तों शुरुआत करके तीन साल के आंगनबाड़ी में बच्चों को शिक्षा दी जाएगी, बालवाड़ी या आंगनबाड़ी, और उसके बाद भी कक्षा एक और दो तक की शिक्षा। ये जो शिक्षा रहेगी वो प्री प्राइमरी एजुकेशन का दायरा रहेगा। ऐसी स्थिति में सरकार किसी भी रूप में गुणवत्ता के साथ कोई भी कंप्रोमाइज़ दोस्तों नहीं करना चाहेगी और आश्रमशाला हो, बालवाड़ी हो या आंगनबाड़ी, यहाँ पे जो भी कार्य करता या कार्यकर्ती दोस्तों काम करते हैं उनको विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। उनको छोटे बच्चे, जिसको हम शिशु शिक्षा के नाम से जानते हैं, उन्हें डिप्लोमा दिया जाएगा। उनको उससे रिलेटेड ट्रेनिंग से अवगत कराया जाएगा कि कैसे how to handle the infants, या हमारे जो बच्चे हैं, छोटे-छोटे प्यारे बच्चे हैं जो तीन वर्ष की आयु में ही विद्यालयों की ओर रुख कर देते हैं, हम उनको चित्ताकर्षक ढंग से खेल खिला करके पूरा का पूरा यहाँ पे जो एजुकेशन का फोकस रहेगा दोस्तों, खेल के माध्यम से शिक्षा की बात होगी। तो आते हैं, देखते हैं कि प्री प्राइमरी एजुकेशन को रीस्ट्रक्चर करके किस तरीके से ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ताकि प्री प्राइमरी एजुकेशन के माध्यम से जो फाउंडेशनल लर्निंग है उसको कैसे दोस्तों सरकार सशक्त करने जा रही है। पेपर के आईने में हम आपको ले चलते हैं कि क्या तैयारी है प्री प्राइमरी एजुकेशन की।
दोस्तों, हर बच्चे के लिए प्री प्राइमरी की पढ़ाई होगी ज़रूरी। बात करते हैं दोस्तों नई दिल्ली से, यही कि नई शिक्षा नीति में स्कूली शिक्षा का जो नया पैटर्न तय किया गया है, उसमें हर बच्चे के लिए अब प्री प्राइमरी की पढ़ाई ज़रूरी होगी। इसके बाद उसे प्राथमिक स्कूलों में दाखिला मिल सकेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब जो नई शिक्षा नीति है उसमें प्रारंभिक स्कूल कहाँ से शुरू हो रहा है। प्रारंभिक स्कूल दोस्तों कक्षा तीन, चार, पाँच से शुरू हो रहा है और आंगनबाड़ी और का विस्तार कक्षा दो तक हो गया है। अब ऐसी स्थिति में जो भी फाउंडेशनल एजुकेशन का दायरा है प्री प्राइमरी का, वो कक्षा दो तक है। तो अब प्री प्राइमरी में पढ़ने के बाद उसके बाद ही उसे प्राथमिक स्कूलों में दाखिला मिलेगा। फ़िलहाल प्री प्राइमरी की यह पढ़ाई आंगनबाड़ी और आदिवासी क्षेत्रों में आश्रम शालाओं के जरिए होगी, जो तीन साल की होगी। नीति में सभी आंगनबाड़ी को सशक्त बनाने का भी प्रस्ताव किया गया है, जिसमें उनका अपना खुद का एक बेहतर भवन होगा। साथ ही उनके कार्यकर्ताओं को बच्चों को पढ़ाने के लिए विशेष रूप से प्रशिक्षित भी किया जाएगा। नई शिक्षा नीति में स्कूली शिक्षा से प्री प्राइमरी को इसलिए भी जोड़ने का प्रस्ताव रखा गया है क्योंकि विशेषज्ञों का मानना है कि बच्चों के मस्तिष्क का पचासी फीसदी विकास छः वर्ष की अवस्था से पहले ही हो जाता है, जबकि अपने देश में ज़्यादातर बच्चों की पढ़ाई ही अभी पाँच साल के बाद शुरू होती है। ऐसे में बच्चों की शुरुआत ही काफ़ी कमज़ोर होती है, जिसके चलते वे आगे बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाते। यही वजह है कि नीति में अब बच्चों को तीन साल की उम्र से ही पढ़ाई से जोड़ने का प्रस्ताव किया गया है। जी हाँ दोस्तों, तीन साल की उम्र में बच्चे आंगनबाड़ी, बालवाड़ी, आश्रमशालाओं में आएंगे और तीन साल पूरी पढ़ाई करेंगे। तीन साल उनका आंगनबाड़ी की पढ़ाई हो गई और चौथा साल उनका दोस्तों कक्षा एक रहेगा, पांचवा साल उनका जो है कक्षा दो रहेगा। इस प्रकार से पाँच साल का जो शिक्षा रहेगी वो फाउंडेशनल लर्निंग की शिक्षा रहेगी, फाउंडेशन एजुकेशन की रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing.